सुप्रभाद बच्चो आसा करते हैं आप सकुसल हैं तो आए हम कक्षा दस्मी का वाक्य भेद पाठ पढ़ रहे थे जिसमें हमने सेक्ट वाक्य की परिभासा पढ़ी थी कि जिन वाक्यों में दो उपवाक्य स्वतंत्र होते हैं तथा समुच्ची बोधक अब्याई वारा जोड़े जाते हैं उन्हें स्वत्वाक्य कहते हैं समुच्ची बोधक अब्याई सब्द परंतु और इसलिए यह सब्द जिन वाक्यों में होते हैं वे वाक्य स्वत्वाक्य होते हैं अब हम देखेंगे स्वत्वाक्य के परकार अर्थ की दिश्टी से स्वत्वाक्य चार प्रकार के होते हैं, नमबर एक योजक स्युक्त वाक्य, जब ऐसा अब्याई सब्द जो दोनों उपवाक्यों को आपस में जोडता है, तो उसे योजक स्युक्त वाक्य कहते हैं, उदाहरण के लिए बिद्या से ज्ञान बढ़ता है, तथा सम्मान मिलता है, ल्यानि कि जिन वाक्यों में और, तथा, बलकी, एवं, वो, अपितु जैसे सब्द आएंगे, वे वाक्ये योजक स्युक्त वाक्य के उदाहरण होंगे, दूसरा हम पढ़ेंगे वियोजक स्युक्त वाक्य, जब स्युक्त वाक्य के दो उपवाक्यों के कथनों में विकल्प होता है, अर्थात दोनु में से एक को चुनना होता है तो उसे वियोज़क शिंक्तव़ाकिय कहते हैं उधारन के लिए या अथवा चाहे आदि जिसको हम इंग्डिस में ओप्सन कहते हैं यानि कि जहाँ पर हमको विकल्प, आप्सन मिलता है, वहाँ पर स्विक्त वाक्य का वियोजक स्विक्त वाक्य होता है, जिन आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जिन वाक्यों में या, अथ्वा, चाहे, जैसे सब्दों होंगे, वे वाक्य स्विक्त वाक्य के वियोजक के उधारान होंगे उदारन के लिए आपको समझा दें तुम जा रहे हो या मैं जाहें यानि कि इस वाक्य में option दिया जा रहा है कि तुम जा रहे हो या मैं जाऊं तो ये सब्द या अत्वा चाहे जिन वाक्चों में होंगे वे सियुक्त वाक्ची के वियोजक सियुक्त वाक्ची का उदारण होगा तीसरा हम देखेंगे विरोधक सिंक्त वाक्य विरोधक सिंक्त विरोध मींस एक तरह से किशी चीज का समर्थन ना करना होता है तो जब दो उपवाक्यों के कथनों में विरोध रहता है तो उसे विरोधक सिंक्त वाक्य कहते है यानि कि आप ऐसे समझे कि सुनिक्तु वाक्य के जिन उदाहरणों में किन्तु, परंतु, मगर, लेकिन, बलकी ये सब्दों होंगे वे सुनिक्तु वाक्य के विरोधक सुनिक्तु वाक्य का उदाहरण होगा जैसे उदारण के लिए आप देखिए सत्य बोलो परंतु कटु सत्य ना बोलो सत्य तो बोलना चाहिए परंतु कटु मीज बहुत कठोर सत्य नहीं बोलना चाहिए यानि कि परंतु सब्द कहीं न कहीं सत्य बोलो का विरोध थोड़ा सा कर रहा है मैं जाने को तैयार था पर लोगों ने जाने नहीं दिया यानि कि पर सब्द ने इस सब्द का कहीं न कहीं इस उपवाक्य का विरोध कर दिया तो ये हुए स्निक्ट वाक्य के विरोधक वाक्य अगला है परिणाम वाची स्निक्ट वाक्य जब सिंक्त वाक्य के दो उपवाक्यों में से एक में किसी कारण का बोध होता है और दूसरे से उस कारण से उत्पन कार्य या परणाम का बोध होता है तो कार्य कारण संबंध होने पर सिंक्त वाक्य को परणाम वाचक सिंक्त वाक्य कहते हैं उदाहरण के लिए हम देखेंगे, आप ऐसे समझे, मैं बीमार हूँ, इसलिए बैठक में नहीं आ सकता, जो उसे लड़की पसंद थी, अतह साधी के लिए तयार हो गया, यानि कि लड़की पसंद होने के कारण साधी के लिए तयार हो गया, यानि कि ये इस पसंद का कारण का परिणाम होता है साधी, तो यानि कि किसी वाक्य में किसी काम का परिणाम तक पहुँचना परिणाम वाची स्रिक्त वाक्य का उदारन होता है ये स्रिक्त वाक्य यहाँ पर हमारा पूर्ण हुआ अब हम देखेंगे मिस्र वाक्य तीसरा है रचना की दृष्टी से वाक्य का भेद मिस्र वाक्य दिया था कि आप ऐसे समझे पूर्व में स्पष्ट किया गया है कि जिन वाक्यों की रचना एक से अधिक ऐसे उपवाक्यों से हुई हो जो परस पर आश्रित हो तथा उनमें से एक प्रधान तथा अन्य वाक्य गौण हो यानि कि मैंने आपको समझाया था कि एक तो होते हैं दो उपवाक्यों वाला वाक्य जिसमें दो उपवाक्य अपने आप में दोनों स्वतंत्र होते हैं पूर्ण होते हैं उनको एक दूसरे उपवाक्य की साहयता की आश्रित होते हैं जो बताया था आपको सेक्त वाक्य का उदारान होता है दूसरा होता है मिस्र वाक्य मिस्र मुख्य में दोनु उप्वाक्य में नावस्यक होते हैं एक उप्वाक्य में या निर्भरा के तो उधारन के लिए हम जानेंगे मिस्र वाक्य का उधारन अध्यापक ने रहे इन निरध क Infoda बंद रहेगा की सब्द इस मुख्य ये मुख्य उप्वाक्य है और ये कल्ब ड्याले बंद रहेगा ये आश्रित की सब्द ने इन दोनों को आपस में संबंधित कर दिया है इस वाक्य को इस वाक्य पर आश्रित कर दिया है वाक्य नहीं ये उप्वाक्य होते हैं इस और यह आश्रित उपवा के वह लड़का जो पेड के पास खड़ा है मेरा मित्र है यानि कि वह लड़का और मेरा मित्र तो यह एक दूसरे पत तोनु उपवा के निर्भर हैं इसलिए यह मिस्त्र वाक्य का उदाहरण हैं उप्रोक्त आप उदाहरण के बाद देखिए उप्रोक्त उदाहरणों में रेखांकित अंस मुख्य उपवा के तथा को दर्सा रहा है उदारणों में प्रेखां की तांसर जो है इसमें ये मुख्य हैं ये मुख्य उपवा के हैं और बाकी पीछे का जो ये दूसरा उपवा के है ये उपवा के आस्रित है और ये आस्रित उपवा के निर्भर होता है मुख्य उपवा के पर आसा करती हूँ आपको समझ में आ गया हुगा